नमस्कार आप देख रहे हैं नीजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो उनाराइन शुवात करेंगे खबरों की राजेसान मध्यप्रदेश में बारिश के चलते कोटा बैराज से भारी मात्रा में छोड़ा गया पानी खत्रे की निशान से 130 पार कर गया है पिनाहर चंबल नदी खाट पर जलस्तर बढ़ गया है जिसकी वजह से आगरा में काफी लोग परिशान है कोटा बैराज के सरवधिक 12 लाग क्यू से चंबल नदी में पानी छोड़े जाने से 30 लागों में हड़कम मचा हुआ है गाओ गाओ प्रशासनिक कर्मचारियों का चौक्यों पर डेरा है पानी बढ़ने से रात के समय ग्रामिनों ने गाओं से उंचे स्थानों को पलाइन किया है चंबल नदी के कई गाओं में बाड का खत्रा एक दर्जन से जादा गाओं के संपर्क मार्क टूटे हुए है बाड शेत्र में हर संबव सायता मदद को प्रशासन का प्रयास्रत टटवर्ती अलाके कि शेत्र में किसानों की फसले पूरी तरह से बरबाद हुई है चारो तरफ सिर पानी ही पानी नजर आ रहा है तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं पूर्मंत्री नरिन सिंग यादव ने जिला पंचात अध्यक शुबेटी मौनिका यादव के साथ मुक्य मंत्री से मुलाकात की है पूर्मंत्री नर्दिन सिंग यादव के मुक्य मंत्री योगी आधितनास से मुलाकात करने पर जिले में नए सियासी समीकर अनुपर रही है पूर्मंत्री की जिला पंचात अध्यक्ष बेटी मौने का यादाव और बेटा सचुनियादव के साथ मुख्य मंत्री से मुलाकात करने के बाद जिले के राज्यतिक गलियारों में चर्चाओं का बाजार कर्म है पूर्मंत्री ने कहा कि जन्पत के विकास के मुद्दे पर मुख्य मंत्री योगी आधितना से मुलाकात हुई है जिला पंचात अध्यक्ष के तरफ से दे गई जानकारी के अनुसार जनपत को सुखा ग्रस्त गोशित कराने के लिए मुख्य मंत्री से बात की गई है जनपत भ्रमन के लिए आप मेठी आज पहुँचेंगे सुभा दस बजे हालिपेट गोरीगंज इपी ड़्ली गेस्ट हाउस वो पहुंच चुके हैं गोरीगंज में आगमन होगा सुभा ग्यारा बजे यानी के अपसे कुछी देर बाद प्रतिमिधियों के साथ वार्ता करेंगे इसके बाद मुख्य मंत्री यहाँ पर यो जो योजनाई चलाई जा रही हैं उसको लेकर भी चर्चा हो सकती है करीब देड़ बजे ग्राम पंचायत सेभूई विकासकान गौरीगंज में अमनी सरोवर का रुकारपन भी कर सकते हैं प्राक्मिक पाटशालिया अंगनबाडी केंद्र औसमुदाह का रिक्षण करेंगे ग्राम चॉपाल का अयजिन होगा ग्राम पंचायत सोवग्रा विकासकान गौरीगंज में राशन की दुकान का निरिक्षण करेंगे ग्राम पंचाय सेम्भुई विकासखन गौरी गंच में गौशाला पंचाय भवन का निरिक्षन करेंगे करीब दो बजे PWD Guest House गौरी गंच में लंच होगा विश्राम होगा इसके बाद दो से तीन बजे तक कलेक्टेट सभाकार गौरी गंज में स्तारी अधिकारियों के साथ समिक्षा वैठक होगी करीब चार बजे कोविट कमान सेक्टर अमिटी का निरिक्षन करेंगे और चार से साड़े चार बजे तक स्वास्केंद्र गौरी गंज सेंटी जिला चिकिस साले गौरी गंज करेंगे इसके बाद पुमुक्यमंति केश्य प्रसाद मौरे कारीब साड़ी चार बजे पीड़ेवलोडी गेस्ट हाउस गौरिगन से लखनों के लिए रवाना होंगे तेवे मिनुट टो मिनुट कारक्रम डिप्रिसीम केश्य प्रसाद मौरे का परुखाबाद के शम्षबाद के मंदी बाजार निवासी मोहित गुप्ता अपने मित्र मयांक रस्तोगी के साथ परुखाबाद काम से आ रहे थी सिदरान अमलिया अन्शानन के डिकेट सामने से आ रहे ही बाइक से जोरदा ठकर हो गई वहीं दूसरी बाइक सवार विनित कुमानिवासी, चमनागिया, बरोना और इसका साला बबलु भी खायल हो गया ने फानन में चारो घालो का अम्बिलेंस से जिलास्पताल भरते कराए जिलास्पताल लोहिया नो डॉक्टर्स ने गंबीर रूप से खायल यूवक मुहिन कुपता को में तो घूशित कर दिया, वहीं गंबीर रूप से खायल बुलु अर विनित को जिलास्पताल लोहिया से रहफ़र कर दिया है थाना शम्शाबाद शित्र में शम्शाबाद फरोखबाद मार्थ पर गाउं अली या आशान के पास काय पूरा मामला अलिगर के बन्दा देवी शित्र के रगुवीर पूरी स्थित चल रहे मंदि निर्मान कारे को लेकर देर शाम बबाल हो गया तमाम हिंदुवादी मौके पर पहुंच रहे हैं आपने ताम मौनिका थापर पर मंदि निर्मान उखवाने के आरोप लगाए मौके पर थाना बना देवी सही तरने थानों का फोर्स शांती विवस्था बनाने में जुटा रहा देश शाम तक दोनों पक शेक दूसरे पर आरोप प्रतरोप करते रहें कड़ी मशकत के बाद आरादिकारियों के समझाने के बाद मामदा शांत हुआ है और अब कबर आ रहे हैं से जहां दीवियापूर धाना शित्र के फफोंद रोड में से तेक चार मंजला कपड़े के रडिमेट शोरू में आग लगने से बढ़ा हाथसा हो गया शौर्ट सर्किर के कारण आग लगने से हरकम पुमच गया इसके बाद दमकल की पांच गाड़ियां पहुँचे जिलाप्रसाशन के आला दिकारियों ने रस्क्यू आपरेशन कई घंटों बाद आग पर काबू पाया बताया जा रहा है कि शौर्ट सर्किर के वज़े से आग लगी है वहाई अग लगनी घटना के दोरान चार महिलाएं पांच पंजला इमारत में बेहोश हो गई वहीं दो लोगों की मौत हो चुकी है देर रात तक चले रस्क्यू आपरेशन के बाद आग पर काबू पालिया गया वहीं मीडिया से बात करते वें जलापरशासन के अधिकारों ने बताया कि दोर लोगों की मौत होई है वहीं आनने लोगों का इलाज किया जा रहा है अज शाम को आठ वजे दिवियापूर कस्वे के फफूंद रोड पर एक गार्मेंट्स का शोरूम है चार मिंजिला वहां सौर सर्पिट से आग लगने की सूचना पराप्त हुई इस सूचना पर फायर सर्विस औरहिया के फायर टेंडर साथी साथ दिवियापूर के एंटीपी सी और गेल के फायर टेंडर मोके पर पहुचे और उन्होंने वहां फायर पर काबू पाया फरुकावाद ने अपराण कर किशोरी के साथ सामुई दुषकर्म की खटना को अंजाम दिया गया है दुशकर्म की घटना से संसनी पली हुई है थाना मोदरवाजा के ग्राम नेकपुर खुर निवासी पिड़े दलित पिता ने ग्राम हातिपुर निवासी बश्वीर खान उसके पुत्र के विरोध दुशकर्म की रिपोर्ट दर्च कर आई है बीते 20 अगस को आरोपी रात में दलित के खर खुश गए और उसकी 13 वर्षे बेटी को जबन लिजाने लगे विरोध करने पर जाती सुचक शब्दों का इस्तमाल किया गया घराने पर बेटी ने परजनों को बताया कि शादाब और वसीम ने उसके साथ दुशकर्म किया है रिपोर्ट पुविता ने कहा है कि मिरसाथ आगे भी कोई घटना हो सकती है इस पर जल से जल अक्शन लिया जाना जाहिए और फिर मंभी पापा को गालीन दे रहते हैं चमत्ता हमारा के अगर भी भी फिर इनों ने इस्टेशन वेल बेल इस्टेशन पर बैठाल दिया कि जहाँ अपने घर जाओ इमाने बैठाल दिया एक लिखित तहरी प्राप्त हुई जिस पर वीवी गंज चौकी छेतर के नेगपुर खुर्द निवासी ने शिकाय दर्ज कराई है कि उनके घर के सामने दुकान पर काम करने वाला एक लड़का जो की काफी समय से उनकी बेटी के साथ फोन पर बात कर रहा था और वहें बीस आठ को भेला फुसलाकर कहीं ले गया है ततकाल सुचना को संग्यान में लेते हुए एफाईयार दर्ज कर जो लड़की थी उसको बरावत करने का थाना पुलिस के दौरा प्रयास किया गया एवं घरवालों के सायोग से लड़की बो अवेद मेडिकल संचालक डॉक्टर बन गये हैं मरिजों को दवा की जगा ट्रीटमेंट दे रहे हैं थानकोत वाली नगर के भुचपुरा ठाकुर वाली तली में कौसिया माडिकल स्टोर का एक पुरा मामला है माडिकल स्टोर के संचालक ने बताए कि उसका स्टोर का परमान पत्र भी हो चुका है निरस्त वहीं उसकी जानकार दे बताए कि दस्वी पास है और गरीब इलाज कम पैसे में कराता है इलाज के नाम पर इंसानों के जिन्दगी से यहां खिलवार किया जा रहा है स्वास्विभाग और ट्रगिस के सबसे बड़ी रापरवाही यहां देखने को मिल रही है ऐसे आरोप लग रही है प्रयागराज के श्रिगेवर पूर चौकी प्रभारी आशी श्राय को भूस लेते रंगे हाथों पकड़ा गया आशी श्राय प्रयागराज के श्रिगेवर पूर चौकी इंचाद आशी श्राय को भूस लेते रंगे हाथों गिरफतार किया गया है चौकी प्रभारी नेशी श्रिगेश्वर पूत्र निवाशी अध्यकुमार से पैसे मांगे थे मुरादाबाद की पाकबारा थानश्रित्र मेकर लेब में काम करने वाली लड़की ने लेब संचालक के खिलाब रेपकम को अदमा तज कराया पिडिता कारोप है कि लेब संचालक संचर नारंग ने पानी मिनेश्री दिवाई मिलाकोर से विहुष के उसके साथ दुषकर्म की अश्रिल फोटो बनाई अश्रिल वीडियो भी निकाला जिसके बार लगातार उसे धंकी देता रहा लेकिन जैसे तैसे रड़की ने इसकी सूचना परिजनों को दी परिजनों ने इस पूरे मामने में मुकदमा दर्ज कराया है घटना के समद्ध में जान कर देते वे उसमेसिटिया क्लेश बदारिया ने बताया कि यह पकबाडा में लैप समचालक की यहां युपति काम करती थी उसके दवारा यारूप लगाया कि आया कि लैप के मालिक ने महिला के साथ शारी कुछ पिडन किया दुशकर्म जैसे घटना को अजाम दिया समद्ध में पकबाडा थाने पर अभी उप पंचिकित कराया गया है संग्यान में आया है कि कोई श्लिल वीडियो बनाया गया था लेकिन अभी हमारे सामने वीडियो नहीं है जाच चल रही है कारवाई की जाएगी श्रावस्ति में महिला सुरक्षा के दावे फेल हुए है ऐसा हम नहीं कह रहे है ऐसा ही मामला कह रहा है पुलिस की सिपाही महिलाओं के भक्षक बन गए है पिडित महिला ने चौकी पर तनात आरक्षी पर छेचा अरश्लिल करते कारूप लगाया लक्षपर नगर चौकी पर तनात आरक्षी ध्रेंद कुमार मिश्पर महिला के साथ शेचा अरश्लिल करते का आरूप लगा है घर पर सो रही महिला के साथ आधिरात को अरश्लिल हरकत करने का आरक्षी पर यारूप लगा पती के विरोध करने पर गालियां दी गई है घर से पकड़ ले जाने का आ जब अज़ानी को पाल कर दिरेंदर मिच्रा आए हमें सीना को हाथ लगी है जब अज़ानी को पाल कर दिरेंदर मिच्रा आए हमें सीना को पाल कर दिरेंदर में से लगी है जब अज़ानी को पाल कर दिरेंदर मिच्रा आए हमें सीना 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 को पाल कर दिरेंदर मिच्रा आए हम बारिश के वज़ों से मौसम में भी काफी गिरावट देखी गई है माल रोड पूरी तरह से सुनसान दिखाए दे रहा है देडाद बारिश से कई लोगों के घर में पानी घुज गया न्यानिताल से कोई अप्रिय घटना का अभी पता नहीं चला है लेकिन जिस तरह से मौसलाधार बारिश हो रही है इसको लेकर प्रशासन और लोग पूरी तरह से अलोट नजर आ रही है दुनेशपूर नगर पंचाय सबागार में आमाबनी पार्टी के जिला एबम विधान सबापदादी कारी कारे करताओं की बैठक की गई बैठक में अगामी निकाय चनाव और नगर निकाय के चनाव समद्दत आमाबनी पार्टी की क्या भूमिका रहीगी साथी पूरे उत्रक्षण में नगर निकाय एबम निकाय चनाव में आमाबनी पार्टी किस तरह से मन्थन करेगी इस दोरान आमादमिक पार्टी के प्रदेश उपाधिया अक्षावमिधान सभा प्रभारी सुनीता टम्टा बाजवा ने कहा कि जो भी व्यक्ति अच्छा कारे करता है भाजपा के द्वारा एटी और सीबियाई के द्वारा उनके उपर जाज बैठा दी जाती है हुन्होंने कहा कि द्वारा के द्वारा खसानी की कोशिश की जा रही है देखे जिस तरीके से आपने मनीश सिशोध्या जी की बात कही यह तो भारती जन्ता पार्टी का अजंडा है कि जिस जो अच्छा काम करना चाहते हैं उस पर सीबियाई एडी की जाज बठा दिये जाती है जबकि मनीश सिशोध्या जी जो है वो बिलकुल इस तरीके की काम में नहीं है मैं यह कहना चाहते हूँ भारती जन्ता पार्टी के लिए कि अच्छे काम वालों को यह हमेशा इस तरीके का दर जो दिखाना चाहते हैं वो डर आम आदमी पार्टी जो है वो तो एक कट्टर इमानदार पार्टी है वो इन तरीके की डर के आगे बिलकुल नहीं जुकेगी और दंखम से जन्ता के साथ खड़े रहेगी देखेए अबी नई कारेकारी का गठन वहा है चिले में और जिला कारेकारी की बैठत थीस कारेकारी में विधानονसवा करेकारी और जिलाकारेकारणी के सभी जस्पूर, काशिपूर, भाजपूर, गजरपूर, विधानसवा के सभी पतादिकारी जो नवनियूत निर्वाचित हुए हैं वो सभी लोग यहां आज पहुचे हैं और आज का मिटिंग का एक मुच्छ उद्देश्य था कि आम आग्मी उत्राखन में पूरे दमखम के साथ और इसी के साथ फिलाल खबरों में इतना ही आप बनी रहें नियूस वरल इंटियार के साथ